नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। विपक्षी दलों का महाबैठक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास पर 11 बजे शुरू हो चुकी है और शाम 4 बजे तक ये बैठक चलेगी। वहीं इस बैठक से जुड़ी हर एक खबर को हम आप तक पहुंचाएंगे। तो सबसे पहले इस वीडियो को देखिए कि कौन-कौन से नेता इस बैठक में शामिल हुए हैं। बता दें कि वर्ष 2024 के लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके दल भारतीय जनता पार्टी को कड़ी चुनौती देने के मकसद से एक मजबूत मोर्चा बनाने की रणनीति पर मंथन किया जा रहा है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव इस बैठक की मेजबानी कर रहे हैं। ये बैठक मुख्यमंत्री आवास एक अन्य मार्ग पर हो रही है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी, पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव, शिवसेना के प्रमुख उद्धव ठाकरे, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष शरद पवार, जदयू पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह, आदित्य ठाकरे, राघव चड्ढा और विपक्ष के कई अन्य नेता इस बैठक में मौजूद हैं। साथ ही बता दें कि इस बैठक पर देश भर की नजर है। 11 बजे से शुरू हुई ये बैठक शाम 4 बजे तक चलेगी। वहीं इस बैठक को लेकर लगातार प्रतिक्रियाएं भी आ रही हैं। विपक्षी दलों के शीर्ष नेता 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए भारतीय जनता पार्टी विरोधी मोर्चे के गठन की रूपरेखा तैयार करने के लिए ये बैठक कर रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अगुवाई में राहुल गांधी सहित विपक्ष के तमाम नेता पहुंच चुके हैं। वहीं इसको लेकर bjp और महागठबंधन के बीच जमकर आरोप प्रत्यारोप भी चल रहे हैं। इस बीच जेडीयू ने विपक्षी बैठक को लेकर ट्वीट किया है। जेडीयू ने विपक्षी बैठक को दलों का नहीं बल्कि भारतीय दिलों का महागठबंधन बताया। जी हां, आपको बता दें कि जेडीयू ने ट्वीट कर लिखा है कि दलों का नहीं भारतीय दिलों का महागठबंधन। साथ ही नीतीश कुमार सहित तमाम विपक्षी नेताओं के साथ एक फोटो भी साझा किया। वहीं आगामी लोकसभा चुनाव में bjp से मुकाबले के लिए संयुक्त रणनीति बनाने के लिए विपक्षी नेताओं की बैठक पटना में चल रही है। सीएम आवास पर चल रही बैठक में 15 से ज्यादा विपक्षी दल शामिल हैं। तो वहीं दूसरी तरफ एक बार फिर राहुल गांधी ने bjp और RSS को घेरते हुए बड़ा बयान दिया है, जिस पर पलटवार करते हुए Smriti Irani ने करारा जवाब दिया है और कहा कि कांग्रेस अकेले नहीं जीत सकती। बता दें कि भाजपा नेता और केंद्रीय मंत्री Smriti Irani ने भाजपा मुख्यालय में जनता दल और अन्य विपक्षी दलों पर निशाना साधते हुए कहा कि ये विडंबना है कि आपातकाल के दौरान लोकतंत्र की हत्या के गवाह रहे कुछ नेता पटना में कांग्रेस की छत्र छाया में एकत्र हुए हैं। ईरानी ने दावा किया कि विपक्षी दलों की बैठक का संदेश है कि वे अपने दम पर नरेंद्र मोदी का मुकाबला करने में असमर्थ हैं। उन्होंने कटाक्ष करते हुए कहा कि मैं विशेष रूप से कांग्रेस का आभार व्यक्त करना चाहती हूं, जिसने सार्वजनिक तौर पर घोषित कर दिया है कि वो अकेले नरेंद्र मोदी को हराने में नाकाम है, इसलिए उसे सहारे की जरूरत है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ek news24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल ek news24 को भी सब्सक्राइब कर लें और यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।